Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे how to add two rational numbers. तो rational numbers को ऐड करने के केस में दो तरह के rational numbers की बात की जाती है। ऐसे rational numbers जिनके डिनोमिनेटर्स इक्वल होते हैं, ये पहले टाइप के rational numbers होते हैं जिनको ऐड करना आसान होता है। जिनके डिनोमिनेटर्स इक्वल होते हैं उनको ऐड करना आसान होगा। जैसे मैं यहां पर एग्जांपल आपको दे रहा हूं, जैसे कि टू अपान थ्री है, इसमें यदि ऐड करें हम फोर अपान थ्री को, तो ये ऐड करना आसान है क्योंकि ऐसे rational numbers का डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है। देखिए थ्री है, यहाँ भी थ्री है। यदि आपको माइनस टू अपान फाइव है, इसमें ऐड करना हो फोर अपान फाइव, तो ये भी आसान है क्योंकि इसमें क्या है, डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है। और कुछ ऐसे भी rational number होते हैं जिनका डिनोमिनेटर क्या होता है, इक्वल नहीं होता है, तो उनको ऐड करने में हमें LCM लेना पड़ता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। ओके, चलिए दोनों केसेस के बारे में बात करेंगे यहाँ पर और दोनों को समझेंगे पूरे डिटेल में और धीरे धीरे समझ करके पूरी तरह से। ये मतलब कि बेसिक है आपका, यदि आप स्टार्टिंग कर रहे हैं rational numbers का ऐड करना सीखना तो ये आपके लिए बेस्ट वीडियो है। ओके, तो चलिए इसको हम इरेज कर लेते हैं पहले और केस नंबर वन को डिस्कस करते हैं। तो केस नंबर जो वन है, sorry, case first, when denominators when denominators when denominator is same, जब डिनोमिनेटर सेम हो तो कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे ऐड करेंगे दो rational numbers को, ये समझेंगे हम यहाँ पे। तो पहला मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। फर्स्ट टू बाई थ्री में यदि हम ऐड करेंगे फोर अपान थ्री, यहां पर देखिए डिनोमिनेटर सेम है, तो यहां पर सिंपली क्या करना होता है कि जो कॉमन जो डिनोमिनेटर है उसको बस लिख लीजिए नीचे एज it is, और ऊपर वाले जो न्यूमरेटर्स में जो वैल्यू दिया हुआ है इंटीजर्स उनको सेपरेटली यहाँ पर यहाँ पे ऐड कर लीजिए। टू प्लस फोर, तो क्या मिल जाएगा, two plus four six upon three. तो आपको इंटीजर्स को ऐड करने भी आना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पर तीन तरह के एग्जाम्पल्स बता रहा हूँ, जैसे कि सेकेंड केस हो जाएगा यहाँ पे, यदि आपका माइनस टू अपान थ्री दिया हो और इसमें ऐड करना है प्लस फोर अपान थ्री, तो इसका वैल्यू क्या होगा। तो हम यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर थ्री थ्री है, सेम है, तो हम डिनोमिनेटर में कुछ चेंज नहीं करेंगे, यहाँ पर यही लिख देंगे, और ऊपर का जो न्यूमरेटर है उसको ऐड करना पड़ेगा, मतलब माइनस टू में ऐड करेंगे प्लस फोर, इसका मतलब अब यहाँ पर कैसे करते हैं इंटीजर्स को ऐड, तो आप पढ़े होंगे कि जब अपोजिट साइन होता है इंटीजर्स में तो हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं बड़े वाले में से छोटे वाले को, मतलब कि फोर में से माइनस फोर में से जो टू है उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आएगा, फोर माइनस टू आएगा आपका टू, और जो साइन टू का लगाएंगे यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा टू, उसका साइन जो होगा, चिन्ह जो होगा वो बड़े वाले का साइन लगाएंगे। तो बड़े वाला कौन है, फोर है, फोर का साइन क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पे पॉजिटिव लगाएंगे, मीन्स प्लस टू हो जाएगा अपान ये थ्री हम एज it is रख देंगे, तो इसका आंसर हो गया टू बाई थ्री। अब एक और केस बनता है, थर्ड एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं, जब दोनों निगेटिव हों, means minus two by three plus minus four upon three. तो यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है, यहाँ पर सेम है, हम लोग केस वन डिस्कस कर रहे हैं जिसमें डिनोमिनेटर्स क्या होते हैं, सेम होते हैं, तब कैसे ऐड करेंगे ये समझ रहे हैं। अब यहाँ थ्री रहेगा तो यहाँ पर जब ऐड करेंगे तो बस हम जानते हैं कि माइनस टू में क्या करेंगे, ऐड कर देंगे माइनस फोर, ठीक है। हमने ब्रैकेट में क्यों लिया इसको, क्योंकि प्लस माइनस को एक साथ डायरेक्टली नहीं रख सकते हैं या फिर रखना अच्छा नहीं रहता। तो अब यहाँ पर हम पहले प्लस माइनस को मल्टीप्लाई करके जो आएगा वो लिखेंगे, तो ये थ्री को ऐसे लिखेंगे, देखिए माइनस टू और प्लस माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस मिलेगा फोर, ओके। तो माइनस टू में माइनस फोर, अब यहाँ देखिए दोनों का निगेटिव साइन हो गया। तो इंटीजर्स के केस में हम इंटीजर्स को जब ऐड करते हैं या सॉल्व करते हैं उसके सम और एडिशन सब्ट्रैक्शन को, तो दोनों के साइन यदि सेम रहते हैं तो ऐड कर देते हैं, मीन्स दोनों यदि पॉजिटिव रहेंगे तब भी ऐड कर देंगे। जैसे यहाँ पे क्या था, टू भी पॉजिटिव है और फोर भी पॉजिटिव है, तो दोनों को ऐड कर दिए, सिक्स आ गया। यहाँ पर क्या है, दोनों निगेटिव है तब भी ऐड कर देंगे, लेकिन साइन डिफरेंट रखेंगे। साइन यहाँ पर क्या था, सिक्स प्लस में है और यहाँ पर लिखेंगे निगेटिव सिक्स अपान थ्री। अब यहाँ पर एक बात आपको बताना मैं यहाँ पे भूल गया, देखिए यहाँ पे थ्री है और सिक्स है, तो यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स हम कैंसिल आउट कर लेते हैं। थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स, मतलब टू आएगा इसका आंसर। और यहाँ पर भी करेंगे थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स, मतलब आएगा इसका माइनस टू। ग्रेट, तो हमने तीनों तरह के केस में देख लिया हमने केस फर्स्ट में। अब चलते हैं केस नंबर टू। अब केस नंबर जो टू है यही आपका मेन है। ये क्या कहता है कि when denominator, when denominator is not same, जब डिनोमिनेटर सेम ना हो। जैसे फर्स्ट केस लेते हैं, पहला यहां पर ले लेते हैं हम two upon three, let suppose two upon three. अब इसमें हमें क्या करना है, ऐड करना हो फोर अपान फाइव। आप देख सकते हैं यहां पर थ्री है और यहां पर फाइव है, तो थ्री और फाइव है तो ये डिफरेंट तरह के क्या है, इंटीजर्स हैं, मतलब कि सेम डिनोमिनेटर नहीं है। यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, थ्री और फाइव का LCM लेना पड़ेगा। और थ्री और फाइव का जो LCM है वो हम जो निकालते हैं जिस तरीके से, वो हम निकालेंगे इस तरीके से। यहाँ पर हो जाएगा थ्री से ले जाएंगे पहले तो थ्री वन जा थ्री, फाइव बचा, और फाइव से ले जाएंगे तो फाइव वन जा फाइव, मतलब कि थ्री और फाइव मतलब थ्री फाइव फाइव फिफ्टीन हो गया यहाँ पर LCM. तो क्या करते हैं कि यहाँ पर रखेंगे फिफ्टीन। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर, यहीं पर मेन पॉइंट है। फिफ्टीन रखने के बाद इस थ्री से डिवाइड कर देते हैं फिफ्टीन में। थ्री से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन में कितना मिलेगा, फाइव मिलेगा। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो थ्री से फिफ्टीन में डिवाइड करेंगे तो मिलेगा फाइव, और जो भी मिलेगा मतलब फाइव मिला यहाँ पर, फाइव से थ्री का जो न्यूमरेटर है उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, मीन्स टू इंटू फाइव करेंगे तो टू फाइव क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। प्लस कर देंगे, ये प्लस का साइन यहाँ पर रहेगा तो प्लस करेंगे, ये माइनस रहेगा तो माइनस करेंगे। अब जो यहाँ पर करेंगे फाइव से डिवाइड कर दिया फिर से फिफ्टीन में कितना मिलेगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है, तो थ्री इंटू फोर करेंगे, मीन्स थ्री फोर जा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, राइट। तो हमने यहाँ पर क्या किया, थ्री से डिवाइड किया फिफ्टीन में, जो आया उससे मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर में, फाइव से डिवाइड किया और जो आया उससे मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर में, तो यहाँ पर टेन प्लस ट्वेल्व मिल गया। इनको ऐड करेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी टू अपान फिफ्टीन। अब इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं है, तो आपका यही क्या हो गया, आंसर हो गया। क्लियर। अब जो है यहाँ पर देखिए कुछ और भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे सेकंड एग्जाम्पल हम यहाँ पर ले लेते हैं। जैसे लेटर सपोज यहाँ पर आपका आ गया माइनस टू अपान नाइन और इसमें ऐड करना है सेवन अपान एट, ओके। तो नाइन और एट का जो LCM होगा वो क्या होगा, तो नाइन एट का जो LCM होगा आप निकाल लेंगे यहाँ पर। कभी कभी क्या होता है कि जब इसमें कुछ कॉमन फैक्टर ना मिले, जैसे कि नाइन और एट में क्या है, कॉमन फैक्टर कुछ नहीं मिल रहा, तो डायरेक्टली मल्टीप्लाई करने पर जो LCM आ जाता है, ठीक है। तो जिस जैसे थ्री और फाइव में कॉमन फैक्टर क्या है, वन के अलावा और कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो डायरेक्टली मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आ जाएगा और यही आपका LCM होगा। तो यहाँ भी इस केस में भी यही होगा। तो जरूरी नहीं कि आप ऐसे करके आप फाइंड करिए LCM हमेशा, आप तुरंत मल्टीप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर नाइन एट जा सेवेंटी टू और सेवेंटी टू ही होगा क्या LCM होगा। नाइन से डिवाइड करेंगे सेवेंटी टू में तो एट मिलेगा और एट से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में मतलब टू में, कितना हो जाएगा एट टू जा सिक्सटीन, यहाँ लिखेंगे माइनस सिक्सटीन और ये प्लस का साइन, एट से डिवाइड करेंगे सेवेंटी टू में और नाइन मिलेगा, नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन में, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। ऐड कर लीजिए। अब देखेंगे निगेटिव है और पॉजिटिव है, इसका मतलब कि बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना पड़ेगा। जब भी अपोजिट साइन हो तो बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना होता है। तो 63 में से माइनस करिए 16, तो यहाँ से 3 चला गया और 57 हो जाएगा, 57 फिर 47, मतलब ये मिलेगा आपको 47।
और 47 को पॉजिटिव में रखेंगे, क्यों? क्योंकि बड़े वाले का साइन क्या है, पॉजिटिव है, मतलब 63 का जो साइन क्या है, प्लस में है, इसलिए 47 लिखेंगे अपान 72। कुछ कॉमन इसमें फैक्टर नहीं है तो यही आपका आंसर हो गया। तो आप समझ गए होंगे बिल्कुल कि कैसे ऐड करेंगे दो Rational numbers को, और ये बिल्कुल बेसिक था इसलिए मैंने इसको काफ़ी डिस्क्राइब करते हुए अच्छे से बताया। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching. मैंने R D Sharma और R S Aggarwal के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं Rational numbers के, तो उसको भी आप देख लीजिएगा। आपको यहाँ पर ऊपर लिंक मिल जाएगा या फिर अभी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, वहां से आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you so much for watching. Subscribe कर लीजिएगा, दोस्तों को बता दीजिएगा, अपने शेयर कर दीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके लाइक कर दीजिएगा। बाय।